नवश्कार आप देख रहे हैं सिल्फ टीवी और मैं हूँ आपके साथ निशा आईए करते हैं ख़बरों की सुर्वात सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की हेट लाइन्स पर ब्यम ने जबहार नवुदे विद्याले नगर पारा कक्या निरिक्षन छात्रों को दिये सफलता के टिप्स आईपेस बिकास धहवें ने संकर्पम 40 कक्या उत्खाटन छात्रों को आई-ाई-टी और जेई की कराईच राय के निशुर्व क तयारी इवाउं से समवात करने भागरपूर पहुंचे ग्री विभात के विशेश सचिप कहा मंजल तक पहुचने के लिए आत्मे विश्वास जरूरी एक्सिडेंट के बाद विक्रम शीला सेतू पर लगा महाचाम पुलीस ने मोटर साइकल से परिक्षातियों को पूल कराया पार और अज गैविनाथ में हर्शुलास के साथ मनाया चारहा हर जहान भी महुच्च अब ख़वरे विस्तार से भागरपुर जिलाधिकारी सुबरत कुमार सेन रविबार को नवगच्या नारायन पूर प्रखन इस्ते जवाहर नवोदे विद्याले नगरपारा पहुचे जहां नवोदे की स्काउट गाइड चात्राओं ने डियम को तिलक लगा कर पुश्पगुच भेट किया जबकि बैंग बाजा के साथ मार्च पास्ट कर डियम का सुवागत किया वहीं इसके बाद जिलाधिकारी ने विद्याले का निरिक्षन कर प्राचार कक्ष में नवोदे विद्याले प्रवन समीती के साथ बैठक की बैठक में नगरपारा नवोदे विद्याले के प्राचारे रोशनलाल ने छात्रों के सवागिन विकास के लिए विद्याले की ओर से प्रगती रिपोर्ट प्रस्तूत किया प्राचारे ने छात्रों की उपलब्धी बताती हुए कहा कि वर्स 2019-20 में बिहार जारकन एवन पशिम बंगाल के 84-90 विद्याले से ओफ-लाइन वोट परिक्षा में शामिल बारवी कक्षा के छात्रों ने 11 विशे में से 9 विशे में यहां के बच्चों ने पूरे पटना रि यनता पवन कुमार, मन्डेका की कारिकरम पदाधिकारी लाल मोहन राय, प्यासी प्रभारी डॉक्टर विनोत कुमार और मुख्या अनपूर्ना देवी भी मौजूद रही वहीं गने सिक्षक आशुतोस दुवे ने डियम को छात्रों द्वारा तयार आर्ट इंटीग्रेटिड प्रोजेक्ट दिखाया, जबकि कक्षा में डियम ने भी सिक्षकों एवं छात्रों की मेगा को प्रक्ति हुए अपनी अनुभब को साजा किया, और सफलता की कई प्रक्ति रूप से दिपरजूलित कर किया, कारिक्रम में नवोदे विद्याले समीती की ओर से उतकरिष्ट कारिक के लिए विद्याले के 6 सिक्षक एवं शिक्षिका को डीम ने प्रशस्ती पत्र देकर सम्मानित किया, वहीं अपने संभोधन में डीम ने खा कि नवोदे के सबी चात्र चात्रा टैलेंटेड होती हैं, जिसका उधारन 9000 में से मात्र 80 चात्रों का चियरी थोकर विद्याले में प्रवेस पाना है। संसाधन हम लोग उपलब्द कराएंगे, सब विशियों के चट चट चट। इंस्पायर बिहार की ओट से संकरपम 40 की सुरुवात की गए। इसके तहट निर्धन और मिघावे चात्रों को IIT एवं JEE की निशूत तयारी कराई जाएगी। साथी चात्रों को आवास और भोजन के सुविधा भी फ्री में मिलेगी। इसके पूर्व विकास भैवब ने टेक्नो पॉइंट के निदेशक अंसु सिंग, रावतमल लोपानी चातरवास के अधिक श्राम गुपाल पोदार, गिर्धारी केजडिवाल, बंटी यादव, शिवसंकर सिंग, परिज़ात और तीम के सदस्यों के साथ सहीक्ति रूप स देपर्चोलन कर कारिकरम का विधिवत उधाटन किया, इस दोरान उन्होंने सभी के प्रयास की सरहाना की, कारिकरम में आईपेस विकास भैवब ने कहा कि समास तब आगे बढ़ता है, जब सक्षम लोग गरीवों की मदद करते हैं, इसे सलसिले में टेक्नो मिश्चन ने 40 बच्चों की पढ़ाई का बीड़ा उठाया है, जिसमें 15 स्टूडेंस का नामंकन भी हो चुका है, उन्होंने कहा कि इश्वर ने सभी कुछ शमता दिये, और दिर निश्चे के साथ बढ़ने पर कोई भी लक्ष आसमभब नहीं होता है, वहीं अन्शु सिंग ने अपने क बच्चों का बीड़ा उठाया है, इस भी हो पाई है, जिसमाज की लोग सहयोग करने के लिए आ रहे हैं, आज भी रावतमल मुपानी चात्राबास में, वागलकुल वेर्फेर सोसाइटी, चाप्रिटी चैरिटेबल ट्रस्ट के सहयोग से ही संभब हो पाया है, ति टिक्न समाज तब ही आगे बढ़ता है, जब लोग जो सक्षम है सहयोग के लिए सामने आते हैं, समाज को नुकसान दुर्जनों के दुशक्तियों से उतना नहीं होता, जितना सजनों की निष्टियता से होता है, जब सजन बिलेंगे, उर्जा सही दिशा में लएगी तो निष्ट समयता, IITN, IPS और पिहार सरकार के गरीव विवाग के पिसेश सर्चिव माननी विकास व्यभब जी का आगमन हुआ है, आज का जो कारिकरम है, वो पहला संकल्पव 40-20 के तहथ हम गरीद और मेधावी छात्रों का चैन कर, IIT JE के लिए तमें तयारी हम वो करवा रहे हैं, और आने वाले एक साल में हम तयार करेंगे कि 40 में से 40 IIT में जाएं, और सिर्फ IIT ही नहीं, अगले वर्स हम लोग मेडिकल के लिए और अधर पंप्रिटीव एक्जाम के लिए तयार करेंगे, साथ में हम 100 मिसन IIT के बैच की बनाएट से में 100 बच्चों को हमने सुआ पोचिन द अपने संवोधन के दौरान IPS अधिकारे विकास भैवब ने युवाओं से कई सवाल भी पूछे, साथे सिक्षा प्राफ्त करने और बिहार को मिलकर आके बढ़ाने की मुहीम के लिए लोगों को प्रिरित किया, विशेश सचीप ने अंग प्रदेश भागरपूर के इतिह पर चर्चा करते हुए कहा कि विश्व का पहला नगर चमपा था, इसका जिकर बहुत गरंथ में मिलता है, उन्होंने बताए कि यह ग्यांग शौरी और उद्यमीता की भूमी रही है, IPS विकास भैवब की माने तो दूसरी शताब्दी से सद्रवी शताब्दी तक पूरा व समाज जाती, संप्रदाय और लिंक यधार पर शंगर्स कर रहा है, उन्होंने यवाव से समाज की कुरूतियों को मिटाने के लिए आगे आने की अपील की, साथी कहा कि बदलते बिहार के लिए पुरवजों का अस्मरन करना जाही है, बताया कि जोडने की शमता को हमने समाज पर विस्तार से प्रकास डाला, साथी कहा कि छात्रों को इतिहास से शिक्षा लीनी चाहिए, यवा समवात में विकास भैवब ने यवाव को संकत और आत्में विश्वास के साथ आगे बढ़ने के लिए प्ररीद किया, वही टेक्नो पॉइंट के निदेशक अंशु सिंग ने कहा कि लेट्स इंस्पायर बिहार कारिकरम बिहार के यवाव में नई उर्जा का संचार कर रहा है, मौकी पर डॉक्टर अजे कुमार सिंग वंटी यादव उत्तम जुन जुन वाला संतोस सा समेथ सैक्रों यवाव मौचू थे इस जुआ समगात कारिकरम में सबसे पहले यशुश्वी पुर्वजो की भूमी, दानवीर कर्ण की भूमी, प्राचीन चंपा की इसमें प्रेलना समाइथ हो वैसी भूमी जिस भूमी से आचारी को आउंतित करने के लिए हर तिपतवासी ने कभी अपने अपने घर से सोना दान दिया हो वैसे विक्रम शिला की भूमी, अंग की भूमी को मैं शटशट नमन करता हूँ जातिवाद में बटका समधाय के नाम बलड़कर वामस अंगर्श करते हैं जब तक सिच्छा का विकास नहीं होगा, जब तक समता मुलक समाज के स्थापना नहीं होगी, जब तक गुद्यमस थापना होगे, जब तक आपसी सामन्जस से पैदा नहीं होगा, जब तक विहार के इंगाओं में उर्जा का संचार नहीं होगा, जब तक सहयोग नहीं होगा, संगस को छोड़ करके, जब तक चिंतन नहीं होगा, तब तक हमारा ये विहार फिर से गौ एक्सिंस पायर लिहार की पूरी टीम जो अब 30,000 का परिवार बन चुका है सब मिल करके कान करेंगे और भागलपूर का बहुत बड़ा योता है इसके बाद पुलीस कर्मियों जन प्रतीनी थी और आम लोगों की मदद से परिशारतियों को मोटर साइकल से पूल पार कराया गया वहीं दोरान जाम में एमपुलें सहित आवश्यक सेवा से जुड़े कई वाहन भी फसे रहें जबकि जहांबी चौक से तेतरी तक वाहनों की लंबी कतार लगी रही चल चलाती धूप और गर्मी में दूर दरात से आने वाले यात्मियों का बुरा हाल था हाला कि काफी इंदिजार के बाद पूर से दुरघटना गरस ट्रक और हाईवा को हटाने के लिए रविवार की सुहे जैसे भी मंगवाई गई लेकिन हाईवा पर गिट्टी लोट होने के कारण दोनों वाहनों को किरान से नहीं हटाया जा सका वही इसके बाद नवगच्चा के SDPO दिलीव कुमार की मौचूदकी में हाईवा को अनलोट करने की प्रकरिया शुरू की गई जिसके कारण दो पहर बाद तक दुरघटना गरस वाहनों को नहीं हटाये जाने से पूर पर जाम की स्थिति बनी रहे जबकि परिक्षा समाप्त होने पर घर बापसी के लिए आने में परिक्षार्थियों को एक बार फिर से जाम का सामना करना पड़ा वहीं इसको लेकर नवगच्चिया SDP शुरांत कुमार सरोज ने कहा कि वाहनों के टकर के कारण जाम की स्थिति उत्पन्नी हो गई थी जबकि जाम के दौरान प्रतिनीत पुलिस कर्मियों और पदाधी कारियों ने सेवा भाव का परिचाय देती हुए बड़ी संख्या में परिक्षार्थी बच्चों को मोटर साइकल से पूल पार कराया वहाँ उपस थी जो पुलीस थी लगातार वो मेहनत करके कमस कम मैं यह यह नहीं कहरा हूँ कि पुरा जाम को क्लियर कर दिया गया लेकिन ट्रेफिक को स्मूथ किया गया वन वे ट्रेफिक के माध्यम से आज एकजाम भी था सी वेसी टेंथ का था अमें लड़कों के पैरेंट्स ने फोन के आ था टीचर ने फोन के था और हमारे निर्देश अमारे कस्टेवल या पदाधिकारी जो भी थे या तो अपने बाइक से या वहाँ से गुजरने वाले बाइक से या अन जो छोटी मू आर्ती सभा के महामंद्र संजीव जहा ने बताया कि वैशाक शुकले पक्ष सप्तमी के दीन ही मा गंगा का पृत्वी पर पुने आकमन जहानवी रिशी के जंगा से निकलने की कारण इनका नाम जहानवी पड़ा और इसी कारण जहानू नगरी को जहानवी गंगा की पुन मा गंगा के पुने आफ्तरन दिवस को लेकर सुतानगन छेत्र वास्यों से मा गंगा के चर्णों में एक दीप अर्पित करने की अपील की जिससे की आने वाली पीडियों को हमारी सांस्कृतिक एवं धार्मित प्रतिष्ठा के महत्विगा पता चल सके बतादी की गंगा मह आर्ति में पंडित कृष्णा मिष्ठा नवीन च्छा प्रवीन च्छा रजनिस च्छा मन्ना सागर गुल्षन च्छा एवं अंकीत मिष्ठा द्वारा की जाएगी वही रविवार को आयोजित जहानवी महत्सव में पंकश यादत राजेश च्छा सौरफ कुंजू पुनर्जन्म हुआ और मागंगा का नामकरन जहन्दवी पढ़ा यहां जन्नों लगरी मागंगा की पुनर्जन्मस्थली मानी जाती है इसके उपलक्ष में यहां मागंगा को पुजन नमन महारति कर उनके उत्सब को मनाया जाता है आपके नस्दी की शहर बॉंसी बिहार में एक मात्र फार्मेसी कॉलेज Modern Institute of Pharmacy जिसमें आपको मिलेगी स्मार्ट क्लास, स्मार्ट लैब और लाइबरेजी जैसी अत्याधूनिक सोविधाएं अब आप भी D-Pharma और B-Pharma जैसे फार्मेसी कोर्स कर एक निश्चित सरकारी या गेर सरकारी संस्था में जौब पा सकते हैं साथ ही अपना खुद का मेडिकल स्टोर भी खोल सकते हैं इतना ही नहीं बिहार जारखंड एवं केंदर सरकार द्वारा प्रदत छात्र विर्ती का लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं आईए अपने बच्चों को इंटर के बाद फार्मेसी कोर्स करवा कर स्वास्त के छेत्र में उनका सुर्निम भविश्य बनाईए ब्रेक के बाद फिर से एक बार आपका स्वागत है बढ़ते हैं वकली खवरक्योर अगर खुद पर विश्वास हो तो सरकार की पहल के बिना ही समस्याओं का समधान निकाला जा सकता है कुछ ऐसा ही काम किया है भागरपूर सुल्तानेश प्रखन इससित मस्ती मौसा के ग्रामीनों ने दरसल यहां के ग्रामीनों ने पानी की समस्याओं को हल करने के लिए खुद ही आपसे सहियोग से तलाब खुदने का काम किया जिससे किसानों के साथ ग्रामीनों को पानी की किल्लत से काफी हद तक राहत मिली है वहीं इसको लेकर गरामीनों का कहना है कि बिहार सरकार की साथ कठा जमीन वर्सू से खाली पड़ी थी जहां जल संकट को देखते हुए पुरु प्रमुख प्रमूत मंडल की अगुवाई में गरामीनों ने आपसे सहीयोग से पोकर की खुदाई की जिसे ग्रामीनों को लगतार हो रहे जल संकट की समस्या से राहत मिल सके वहीं गौ के पुर्व उप मुख्या मोहमद मतीन ने बताया कि ग्रामीनों के सहियोग से खोदी गए पोखर से गौँ के सैकडों किसान और पशु लभान भी थोंगे हाला कि एक ओर जहां ग्रामीनों की इस पहल से लोगों के बुलंद इरादों का पता चलता है वहीं दूसरी ओर प्रशासनिक अस्तर से जलापूर्ती और तलाव खुदाई को लेकर किये जाने वाले दावे की पोल खुल जाती है तो इस वार जो हुआ तो ग्रामीनों के सयोग से मेरा नाम उच्छाल हुआ लेकिन ग्रामीनों के सयोग से सब्गरामीन किसान हो गायवाज चराने वाला उससफ के सयोग सिए पोखर खनाय आ एगे परिक्षा ड्यूटी से लौट रहे गया के सदर S.D.O. और T.S.P. के गाट से हुई जड़प के कारण कॉलकता नई दिली रेलवे लाइन पर अबातमन घंटे भर भादित हो गया वही जान के दौरान प्रशुत्तम एक्स्प्रेस समेत आधा दर्जन ट्रेन के पैसेंजर को काफी देर इंतिजार करना पड़ा इधर पुलीस और पबलिक के बीच होई जड़प में घायल होए युबक ने पुलीस पर वरवर्ता का आरोप लगाते होए कहा कि वो दुकान बंद करके आ रहा था तभी पुलीस बाले ने उस पर हमला कर दिया रिसेवर घायल हो गया वहीं पुलीसिया वरवर्ता को लेकर लोगों ने जम कर बवाल काटा और रेलवे ट्रेक भी घंटों जाम कर दिया हाला कि बात में पुलीस के शक्ती के बाद रेलवे ट्रेक को खाली करवाया गया अधर मामले को लेकर गया कि टाउन डियेसपी ने बताया कि इस मामले में सदर इसडियों को भी चोट आई है जब कि कई पुलिस कर्मी भी खायल है साथी कहा कि उबदर्व मचाने वालों को चिनहित कर प्रात्मी की दर्ज की जा रही है और जो भी दोशी पाया जाएगा उसके खिलाफ कानूनी कारवाई की जाएगी पर सुथार के बाद कि पीछे थे नंगता लुप नुप नियुक्ती गिरी थी रोट भ्लोग था मोटो साइकिल वाला आगे से दाहिने हो जोगाएगी सब्सक्राइब निकले थे वह हटा रहा था उसका पुलिस के द्वारा ही मारा गया है उसी को लोग जाम किया था उसी में एक सिसा को चोट लगा ती बस का सिसा पूल गया है पुलिस कर्मी को भी चोट लगा है उसको जो पुलिक को चोट लगा था उसके लिए हॉस्पिटल गया भागरपूर रामसर चौक के समीब अमाजी सेवा कींद्र में रविवार को निशुल के स्वास्ते जात सभिर का आयो चंग किया गया शिविर में वर्य फिजिशन डॉक्टर जिया एहमत ने चिकित्सिय प्रामस दिया इस दोरान BP मधू में समेट कई प्रकार के ज्याज की गई डॉक्टर जियां एहमत ने बताया कि गर्मी के मौसम में ज्यादा तापमान के कारण हमारी बोड़ी में कई तिरह के गंभीर प्रभाव पड़ते हैं उन्होंने कह कि डिहाइड्रेशन होने पर तुरंट चिकित्सक से संपर्क करें वही सेवा केंदर के अध्यक्ष मुझफफर एहमत ने बताया कि प्रतेक रविवार को अम्मा जी सेवा केंदर में निशुल का स्वास्ते जान शिविर लगाया जाता है जिसमें सभी वर्गे की लोग आकर चिकित्से प्रामर्स ले सकते हैं इस अपसर पर अम्मा जी सेवा केंदर के सचीव जय प्रकाश यादफ उप सचीव सेज़ जेजा हुसैन दुल्ला खान समीत कई लोग मौचूद थे जंदर परसन को वो वारस का यूज करें रेक्टर पोलर का यूज करें यह जरूई नहीं है कि वो मेडिकेट्ड वारस ही गवर्मेंट वारस ही उज कर सकते हैं पलस डायर भूमेटीं का केस भी बहुत जादा कॉमन इस सी जन में दिख रहे हैं आज एक समय में लोग अपने सरीर के परती स्वस्त के परती लापर हुआ हैं और गरीबी इतनी तेजी से बढ़ रही है कि लोगों के पास इतनी रासी नहीं है कि वो जाके जाँच कर आएं इसलिए हम लोगों तक पहुंचेंः जो लोग अपना जी सेवा के अि pockets के माद्यम से आच्छे जो परसित जौकर ईया और पूरे महले के लोगों को पूरे भागापूर के लोगों के मनलों हम बोगों की सुछना दिया कि शहर के कई इलाकों में जल संकट की समस्या तो आम बात हो गई है लेकिन शहर के मुख्य अस्थानों पर भी पानी की समस्या का सामना लोगों को करना पड़े तो इसे जिम्मेदार लोगों की लापरवाही ही कहेंगे गर्मी आते ही पानी का लेयर नीचे जाने लगा है डिसकारण शहर के चौंक चराहों पर भी पानी की समस्या उत्पन ने होने लगी है इस भिशन गर्मी में कई दिनों से भागलपूर पुर्वी रेलवे स्टेशन परीसर के आसपास के दुकानदारों रिक्षा चालको, ओटो चालको, टोटो चालको एवं रहागीरों को जल संकट की विक्राल समस्या से गुजरना पढ़ रहा है लेकिन किसी ने भी इसकी सूध नहीं ली और आखिरकार रहागीरों और वहाँ चालको की समस्या को देख कर कुछ दिन पूर्व दुकानदारों और वहाँ चालकों से मिलकर युवा समासवे विजय कुमार यादप ने अपनी नीटी कोस से चिंता हनेश्वर मंदीर पईशर में बोरिंग का कारे शुरू कराया वहीं बोरिंग का कारे पूरा होने के बाद रविवार को मातरी दिवस पर प्याओ का विदिवस शुभारन युवा समासवे विजय कुमार यादप तुआरा किया गया मौके पर मौजूद अस्थानी निवासी जियोतिस मंडल ने हर्ष यताती हुए कहा कि इस प्याओ के बन जाने से अब आसपास के दुकानदारों और वहां चालोकों के साथ दूर दूर से आए यातनियों को भी काफी सुविधा मिलेगी और पानी के लिए इधर उधर भट यकना नहीं पड़ेगा साथ इस कारी के लिए सभी लोगों ने इवासमासेवे विजय कुमार यादफ के खुब शरहाना करते हुए अभार चताया वहें विजय कुमार यादफ ने बताये कि जल ही जीवन है इसलिए उन्होंने लोगों की समस्या देखते हुए कई लाकों म मौझूद थे हैं आज का कारिकरम जो है यहां पर इस सब्सक्राइब है यह मंदीर है और यहां पर जितने भी वेपसाइट करने वाले जर्टी हैं जो खेलाब पर लगाते हुए हैं जो कंदार लोग हैं उन लोगों को यहां पर पानी की बहुत बड़ी समस्या था और पीन पानी की समस्या तो आप लोग भी जानना है कि पूरे सहर में लगातार चल रही है यह मेरा मुहिम है पानी को दूर करने की जो कस्थ लोगों को पानी का उसको दूर करने के लिए लगभग बाड में मेरा प्याहू का काम चल रहा है और लगातार चलते रहेगा यहां पर हम दुकंदारों ने बिजेविया के समक्ष में रखा है बिजेविया ने सारे दुकंदार एबं- राहगिरों का बहुत अच्छे से ध्यान रखा है पानी उन्होंने दिए आख सब से बार बीजेविया भुथ धनवाद के पात रहे उन्हें हम लोगों की बात तो रखा और इसके लिए मैं तो बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा और चिंता है ने स्वर मंदी रह जया इस्टेशन परिशर की यहां सभी का चिंता दूर होता है पानी का एक चिंता था उन्हों पानी की चिंता दूर होई अब चिंता रहा विजयविया का विजयविया भागलपूर हुसायनपूर में पाकिजा कमीटी की ओर से रविवार को पाकिजा चोग के समेप एद मिलन समहारों का आयोजन किया गया कारिकरम के अधेक्षता समाज सवे रिजवान खान ने की एद मिलन समहारों में महबूब आलम मुहमद शकील सलीम सुगंथ वसीम खान उफ लल्लू समेट कई लोगों ने शिरकत की वही रिजव व्यक्त कियें साथी समाज में आपसी सोहर्थ और भाईचारा को बढ़ावा देने का संदेज दिया एद मिलन समहारों में इनूर होदा तकी एहनल शावेत सहित शहर के कई लोग मौचुद थे बाका के धोराईय प्रकट छेट आंतरगत पत्तु चक गौं में नौद दिवसे महारूत रियक सहषे परिवार अचल प्रान प्रतिष्ठा के आयोजन को ले करेंगे भवे कलशोभाय यात्रा निकाली गई फत्तु चक गौं श्थित गेरुआ नदी के किनारे बने भवे यक मंडब से गाजे बाते के शाथ निकाली गई कलशोभाय यात्रा में 501 कन्याओं ने हिस्सा लिया जबकि पूरे मार्क में जै श्रीराम और जै माता दी क्या जैकार गूंसता रहा वही ब्रह्मन करने के बाद गेरुआ नदी से जल भर कर कला शुभाय यात्रा बिभलने मार्कों से होते हुए पूरा यक मंडब पहुच कर संपन्ने होई वही रविवार को कथा व्यास आचारी ओम प्रकासी महाराज एवं उनके साथ आये विद्वान पंड अचार इवं सद्गती आती है जबकि लोगों में व्याप्त कुरूतियां भी दूर होती है और अंत में चलते चलते फिर से एक नजर आज की हेडलाइन्स पर डियम ने जबहार नवुदे विद्विद्वान अगर पारा कक्या निरिक्षन छात्रों को दिये सफलता के टिप्स आईपेस विकास दहवे उन्हें संकर्पम 40 कक्या उत्खाटन छात्रों को आयाईटी और जेईए की कराईच राय के निशुरक तयारी इवाउं से समवात करने भागरपूर पहुंचे ग्री विभात के विशेश सचिप कहा मंजल तक पहुचने के लिए आत्म विश्वास जरूरी एक्सिडेंट के बाद विक्रम शीला सेतू पर लगा महाचाम पुलीस ने मोटर साइकल से परिक्षातियों को पूल कराया पार और अज गैविनाथ में हर्शुलास के साथ मनाया चारहा हर जहान भी महुच्च फिलाल इस बुलेटीन में इतना ही नमस्कार झाल इस बुलेटीन में इतना ही नमस्कार